congress नेता Rahul Gandhi की न्याय यात्रा के दौरान असम में गड़बड़ी होने पर यूपी के कैबिनेट मंत्री अनिल राजभर ने उन पर निशाना साधा है। अनिल राजभर ने इसे उपद्रवियों की यात्रा बताया है और कहा है कि यात्रा पर कोई हमला नहीं हुआ, राहुल गांधी नौटंकी कर रहे हैं। जनता उनकी असलियत जान चुकी है, उनको अब कोई फायदा होने वाला नहीं है। वो लोगों को आपस में लड़ाना चाहते हैं, असम में अशांति फैलाना चाहते थे। वहां की सरकार ने जो काम किया उसका अभिनंदन है। सरकार को और कड़ाई से काम करना चाहिए, उपद्रवियों को रोकना चाहिए, क्योंकि शांति व्यवस्था के लिए ये बेहद जरूरी कदम है। कैबिनेट मंत्री अनिल राजभर ने कहा कि राहुल गांधी कुछ दिन इंतजार कर ले, जनता उन्हें कड़ा सबक सिखाएगी। वो बहुत खराब सबक सीखने जा रहे हैं। गेंद जनता के पाले में जा चुकी है और उसे अपना फैसला ले लिया है। मंत्री अनिल राजभर ने विपक्षी नेताओं पर निशाना साधते हुए कहा कि अगर जनता Ram मंदिर के मुद्दे पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार को आशीर्वाद दे रही है तो इसमें हर्ज क्या है। विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं, इसलिए वो बार बार बाल की खाल निकाल रहे हैं। आज देश की जनता की भावना शिरोधार्य हुई है। भारत का स्वाभिमान पुनः स्थापित हुआ है। विपक्ष को इसमें घबराने की क्या जरूरत है, इस पर राजनीति करने की क्या जरूरत है। उनके मुताबिक मोदी की सरकार के समक्ष ही 500 बरस का इंतजार खत्म हुआ। एक दिन में लाखों की संख्या में लोग दर्शन के लिए जा रहे हैं। ये समझना चाहिए कि जन भावना कहाँ है। पूरी दुनिया में इसका संदेश गया है कि सरकार किस तरह से काम कर रही है। विपक्ष इसे राजनीति से ना जोड़े, हम लोग विकास के नाम पर काम कर रहे हैं और विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं। अनिल राजभर ने कहा कि माननीय न्यायपाल काशी और मथुरा के मामले को देख रहा है। ज्ञानवापी के अंदर जो परिणाम है वो किसी से छिपे नहीं है। कोई भी आदमी मथुरा चले जाए तो वहां की जो भौगोलिक स्थिति है उससे साफ हो जाएगा कि वहां भगवान कृष्ण का मंदिर है। एक न एक दिन न्यायपालिका इस मामले में भी फैसला करेगी। ये दो काम शेष बचे हुए हैं।